नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet Coaching Centre. देखिए, अभी तक जो भी क्लासेज आपको चलती थी करंट अफेयर की, वो चलता ही था, लेकिन आज जो आपका क्लास चलने वाला है और आने वाले समय में जो भी आपका क्लासेज चलेंगे इस चैनल पर, वो आपको नेक्स्ट लेवल की तैयारी कराई जाएगी। तो देखिए, आज तारीख है आपका 31 मई 2023। और यहाँ पर daily current affairs के क्वेश्चन भी कराए जाते हैं। देखिए, पहला आपका जो क्वेश्चन बना है, देखिए केंद्र ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 लॉन्च किया है। तो देखिए यहाँ पे थीम देख सकते हैं आपका, इसका यहाँ पर आप देखिए थीम, एक सेकंड हम पेन ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये वेस्ट टू हेल्थ, ठीक है, ये आपका थीम हो जाएगा। लॉन्च आप स्वच्छ सर्वेक्षण हो गया, ये आपका टूल किट 2023 है। तो देखिए इसके बारे में क्या है, हम इसके बारे में आगे जानते हैं। सॉरी, भारत सरकार की केंद्र सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के तहत स्वच्छ सर्वेक्षण एस एस 2023 का आठवां संस्करण लॉन्च किया है। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के सचिव मनोज जोशी ने नई दिल्ली में एक आभासी कार्यक्रम में इसे लॉन्च किया। वेस्ट टू वेल्थ की थीम के साथ इसकी ड्राइविंग फिलासफी के रूप में डिजाइन किया गया। सर्वेक्षण स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 को अपशिष्ट प्रबंधन में सक्रियता प्राप्त करने के लिए तैयार किया गया है। सर्वेक्षण में तीन रुपए रिड्यूस और रिसाइकल और रीयूज के सिद्धांत को प्राथमिकता दी जाएगी। स्वच्छ जो सर्वेक्षण केवल एक मूल्यांकन उपकरण के होने के बजाय एक प्रेरणा उपकरण है के रूप में विकसित हुआ है। कहीं भी किए गए इस सबसे बड़े सर्वेक्षण ने जमीनी स्तर पर ठोस बदलाव लाए हैं। शहरी ने अच्छा, शहरों ने अच्छा इसे प्रदर्शन किया है और इसमें गर्व की भावना ये है कि स्वच्छ सर्वेक्षण दुनिया में सबसे बड़े शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण के रूप में उभरा है। यह देखा गया है कि जब भी स्वच्छ सर्वेक्षण शुरू होता है तो शहरों द्वारा की जाने वाली गतिविधियों का एक बढ़ा हुआ स्तर होता है और सर्वेक्षण किए जाने के महीनों के दौरान शहर स्पष्ट रूप से स्वच्छ होते हैं। इसलिए यस यस 2023 में मूल्यांकन पहले के संस्करणों में तीन चरणों के बजाय चार चरणों में आयोजित किया जाएगा।
दूसरा देखिए क्या है, भारत का पहला ओलंपिक मूल मूल्य शिक्षा ओडिशा में शुरू किया गया। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ओडिशा शासन, ये ओ वी ई एफ, ये आपका भारत का पहला ओलंपिक मूल्य शिक्षा उड़ीसा में शुरू हुआ है। कहाँ पर? शिक्षा उड़ीसा में। देखिए अभिनव बिंद्रा फाउंडेशन ट्रस्ट, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है ए बी एफ टी, के सहयोग से मुख्यमंत्री नवीन पटनायक द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आई ओ सी के ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम ओ ई ओ वी ई पी जिसको कहते हैं, का एक शुभारंभ उड़ीसा में किया गया था। ओ वी ई पी संसाधनों का एक व्यवहारिक सेट है जिसका उद्देश्य युवाओं को उत्कृष्टता, सम्मान और दोस्ती के ओलंपिक मूल्यों से परिचित कराना है। यह एक मूल्य आधारित पाठ्यक्रम होगा जिसे शुरू में राउरकेला और भुवनेश्वर के 90 स्कूलों में लागू किया जाएगा, जिसमें लगभग बत्तीस हजार बच्चे शामिल होंगे। ओडिशा राज्य ओ वी ई पी के चरणबद्ध तरीके से अपने सभी स्कूलों और उच्च शिक्षा संस्थानों में ले जाने का इरादा रखता है, जिससे इसकी युवा आबादी को वास्तव में ओलंपिक मूल्यों पर ले जाने में सक्षम बनाया जा सके। यह आई ओ सी द्वारा बनाए गए मुफ्त और सुलभ शिक्षण संसाधनों की एक श्रृंखला है जो ओलंपिक खेलों के संदर्भ और ओलंपिक के मूल्य सिद्धांतों का उपयोग करके शैक्षणिक पाठ्यक्रम को पूरा करने के लिए है। अगला देखिए क्या है इसमें, कार्यक्रम का उद्देश्य जो है बच्चों को सक्रिय, स्वास्थ्य और जिम्मेदार नागरिक बनाने में मदद करने के लिए इस मूल्य आधारित पाठ्यक्रम का प्रयास करना है। भारत के ओलंपिक आंदोलन में एक ऐतिहासिक पहल ओ वी ई पी की शुरुआत जो है प्रतिष्ठित आई ओ एस 2023 सत्र के निर्माण के रूप में हुआ है। अब देखिए सभी जो आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कुछ महत्वपूर्ण आपका क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। क्या दिया है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? यह लुसाने में है। और लुसाने पड़ता कहाँ है, किस देश में पड़ता है? स्विट्जरलैंड में। अगला है आपका अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के महानिदेशक क्रिस्टोफ डी के पर हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की अगर बात की जाए तो यह 23 जून अठारह सौ चौरानवे हुई थी और यह पेरिस में हुआ था। पेरिस कहाँ पर स्थित है? फ्रांस में। डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस को विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक के रूप में फिर से चुना गया है। इससे पहले कौन थे निदेशक? यही थे। कौन थे? डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस।
विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 16 अगस्त 2022 से दूसरे कार्यकाल के लिए WHO के महानिदेशक के रूप में टेड्रोस अदनोम घेब्रेयेसस को फिर से नियुक्त किया है। जिनेवा में पचहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के दौरान उनके पुनः चुनाव की पुष्टि की गई है। वे अकेले उम्मीदवार थे। डॉक्टर टेड्रोस को पहली बार 2017 में चुना गया था। WHO में शामिल होने से पहले डॉक्टर टेड्रोस को इथियोपिया में विदेश मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री के रूप में कार्य किया गया था। एक प्रमुख वार्षिक बैठक में जिबूती से अहमद रोबलेह अब्दिल अब्दिलेह द्वारा घोषित गुप्त मतदान द्वारा वोट को एक औपचारिकता के रूप में देखा गया, क्योंकि टेड्रोस एकमात्र उम्मीदवार थे। मंत्रियों और प्रतिनिधियों ने बारी बारी से हाथ मिलाया और इथोपिया के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री टेड्रोस को गले लगाया, जिन्होंने कोविड 19 महामारी के अशांत काल में संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी को आगे बढ़ाया। सभी प्रतियोगिताओं के लिए कुछ हम क्वेश्चन दे रहे हैं फिर से। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में। जिनेवा कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड में। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल 1948 को। अब देखिए आरबीआई से, आरबीआई द्वारा निर्धारित सभी एटीएम में कार्डलेस कैश निकासी चरण। भारतीय रिजर्व बैंक ने सभी बैंकों से आग्रह किया है कि उपभोक्ता को उनके एटीएम से इंटरऑपरेबल कार्डलेस कैश विड्रॉल का विकल्प प्रदान करें। अपने एटीएम पर सभी बैंक, एटीएम नेटवर्क और डब्ल्यूएलएओ के विकल्प की पेशकश कर सकते हैं। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम को सभी बैंकों और एटीएम नेटवर्क के साथ एकीकृत भुगतान इंटरफेस एकीकरण को यथासंभव सरल बनाने की सलाह दी गई है। ग्राहक प्राधिकरण यूपीआई का उपयोग करके किया जाएगा, लेकिन निपटना, निपटान इसका जो होगा राष्ट्रीय वित्तीय स्विच एटीएम के नेटवर्क के माध्यम से किया जाएगा। एक अधिसूचना में इंटरचेंज शुल्क और ग्राहक शुल्क परिपत्र में निर्धारित लागतों के अलावा किसी भी लागत लागत को लागू किए बिना on yes on off yes ICCW लेन देन आयोजित किया जाएगा। सेबी से देखिए, सेबी ने आईसी आईसेक्स की स्थायी मान्यता रद्द कर दी है।
बाजार नियामक सेबी ने घोषणा की कि उसने इंडियन कमोडिटी एक्सचेंज लिमिटेड की मान्यता रद्द कर दी है। सेबी द्वारा नेट वर्थ और इंफ्रास्ट्रक्चर मानदंडों सहित कई आधारों पर इसे गैर अनुपालन घोषित करने के आदेश के बाद एक्सचेंज की मान्यता रद्द की गई थी। निकासी के परिणाम स्वरूप आईसेक्स को अपने निवेशक सुरक्षा कोष और निवेशक सेवा कोष में धन को सेबी के निवेशक संरक्षण और शिक्षा कोष में स्थानांतरित करने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा यह अनुरोध किया गया है कि किसी भी दावे को कवर करने, सेबी के किसी भी बकाया ऋण को चुकाने और ब्रोकर मानकों के अनुसार सेबी पंजीकरण लागत का भुगतान करने के लिए पर्याप्त संपत्ति अलग रखी जाए। आईसेक्स ने कहा, कहा है कहा गया है कि स्टॉक एक्सचेंज शब्द का इस्तेमाल न करें या इसके सहायक कंपनियों के नामों में से इसकी किसी भी बदलाव का इस्तेमाल न करें। संघीय सरकार ने आईसेक्स की स्थायी आधार पर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एक्सचेंज के रूप में मान्यता दी है। सेबी का जो सेबी के बारे में देखते हैं, देखिए ये भारतीय सुरक्षा और विनिमय बोर्ड है। सेबी के अध्यक्ष की बात करें तो माधवी पुरी बूच है। भारतीय नौसेना बांग्लादेश और नौसेना द्विपक्षीय पूर्व बोंगो सागर शुरू हुआ है। भारतीय नौसेना और यानी आई I N और बी एन द्विपक्षीय अभ्यास अभ्यास का नाम है बोंगो सागर का तीसरा संस्करण 24 मई 2022 को पोर्ट मोंगला में शुरू हुआ है। अब देखिए अभ्यास का बंदरगाह का जो चरण है 24, यहाँ पे जो 22 है यहाँ पे 23 रहेगा। चरण जो है 24 मई, 24 से 25 मई से शुरू हो, हुआ है और जिसके बाद आपका 26-27 तक बंगल यह चला है। अभ्यास बोगो सागर का उद्देश्य जो है वो दोनों सेनाओं के बीच समुद्री अभ्यास और संचालन की एक व्यापक स्पेक्ट्रम के संचालन के माध्यम से उच्च स्तर की अंतर क्षमता और संयुक्त परिचालन कौशल विकसित करना है। भारतीय नौसेना के जहाज कोरा एक स्वदेशी स्वदेश निर्मित गाइडेड मिसाइल कार्वेट और सुमेधा एक स्वदेश निर्मित अपतटीय गश्ती पोत अभ्यास में भाग ले रहे हैं। बांग्लादेश नौसेना का प्रतिनिधित्व बी एन एस अबू उबैदाह और अली हैदर दोनों गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स द्वारा किया जा रहा है।
कोलकाता जैव विविधता रजिस्टर प्राप्त करने वाला पहला मेट्रो शहर बना है। कोलकाता जैव विविधता का विस्तृत रजिस्टर तैयार करने वाला देश का पहला मेट्रो शहर बन गया है। कोलकाता नगर निगम ने पीपुल्स बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर, जिसको शॉर्ट में कहते हैं पीबीआर, जारी किया है, जो शहर में वनस्पतियों और जीवों की किस्मों के साथ साथ इसके भूमि उपयोग और मानव गतिविधियों के विवरण विवरण के साथ एक दस्तावेज है। दस्तावेज जो है वो राज्य जैव विविधता बोर्ड के देखरेख में और गैर सरकारी संगठनों की मदद से नागरिक निकाय की जैव विविधता प्रबंधन समिति बीएमसी द्वारा तैयार किया गया है। चंडीगढ़ और इंदौर अन्य महत्वपूर्ण शहर हैं जिन्होंने दस्तावेज तैयार किया है। कोलकाता के 520 पन्नों की जैव विविधता रजिस्टर, जिसकी एक प्रति द टेलीग्राफ के पास है। पेड़ों की प्रजातियां 138 और 26 प्रकार की चीनी सब्जियां, औषधियाँ, पौधे की 33 प्रजातियां और लगभग 100 अन्य पौधों की प्रजातियों का दस्तावेजीकरण किया गया है। रिपोर्ट में शहर के 144 वार्डों से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर लगभग 290 जानवरों की प्रजातियों का भी दस्तावेजीकरण किया गया है, जिनमें तितलियों की लगभग 70 और मछलियों की सैंतालीस और पक्षियों की चौरासी और स्तनधारियों की 22 किस्में शामिल हैं। रिपोर्ट में पूर्व कोलकाता वेटलैंड्स और रविंद्र सरोवर जैसे हॉट स्पॉट शामिल हैं। शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 जारी किया है। 2021 संस्करण के लिए राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण की रिपोर्ट जारी कर दी गई है, जो कि एन ए एस 2021 के नाम से दुनिया के सबसे बड़े सर्वेक्षणों में से एक नेशनल अचीवमेंट 2021 को देश भर से बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आयोजित किया गया था, ताकि सीखने की कमियों की पहचान की जा सके और उपचारात्मक उपाय किए जा सके। राष्ट्रीय, राज्य और जिले स्तरों के लिए एन ए एस तो two thousand twenty one report card आधिकारिक website N A S dot G O V dot in पर उपलब्ध कराए गए हैं। पिछले साल 12 नवंबर को आयोजित एन एस ए एस 2021 में 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 720 जिलों के वन पॉइंट एक दशमलव एक आठ लाख स्कूलों में 34 लाख से अधिक छात्रों का आकलन किया गया था।
एन ए एस तीन साल के चक्र अवधि के साथ कक्षा तीन, पाँच और आठ और दस में बच्चों की सीखने की दक्षता का व्यापक मूल्यांकन सर्वेक्षण करके देश में स्कूली स्कूली शिक्षा प्रणाली की स्वच्छ स्वास्थ्य का आकलन करता है। यह स्कूली शिक्षा प्रणाली के समग्र मूल्यांकन को दर्शाता है। पिछला जो तो जो आपका एन ए एस था वो 2017 में आयोजित किया गया था। एन एस 2021 में देश भर के केंद्रीय और राज्य सरकार के स्कूल, सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल और निजी स्कूल दोनों शामिल है। कक्षा तीन और पाँच के लिए भाषा, गणित और ईवीएस में 22 भाषाओं में सर्वेक्षण किया गया है। कक्षा आठ के लिए भाषा, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान और कक्षा दस के लिए भाषा, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और अंग्रेजी। लास्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। डब्ल्यू ई एफ का यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2021 भारत जो है ये इसके मामले में चौवनवे स्थान पर है।